चेहरे पर अगर बहुत ज़्यादा बुढ़ापा दिखाई दे रहा है, चेहरा बहुत ज़्यादा लूज हो गया है या आप क्रॉस कर चुके हैं अपना 40 50, तो आपको इस क्रीम को रेगुलर लगाना है। ये आपकी स्किन को टाइट करेगी, आपकी स्किन को सैगिंग होने से बचाएगी, आपकी स्किन को हाइड्रेशन प्रोवाइड करेगी। इसमें फैटी एसिड है जो आपकी स्किन को ना सिर्फ नरिशमेंट प्रोवाइड करेंगे, हाइड्रेट करेंगे और आपकी स्किन को मॉइस्चराइज करके रखेंगे।
हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप लोगों ने अभी तक अपने डीआईवाईज को रेगुलर किया होगा, क्योंकि करवा चौथ आ चुका है और अब तो दिवाली का सीजन आने वाला है, दिवाली आने वाली है। तो करवा चौथ पर अगर आपकी स्किन बहुत ज्यादा लाइटें मार रही है तो यहीं पर रुक मत जाइएगा, ये मत सोचिएगा करवा चौथ निकल गया चलो जी खत्म करो अब नहीं करना है, ये नहीं करना है। अगर आपको अपने डीआईवाईज का पूरा रिजल्ट चाहिए, अगर आप चाहते हैं आपकी स्किन के ऊपर इसका परमानेंट आपको रिजल्ट चाहिए, तो आपको अपने डीआईवाईज को रेगुलर करना होगा। ये है मेरी पहले की फोटो और ये हूं मैं, मतलब आप मुझे पहले भी देख सकते हैं, आज भी देख सकते हैं, बहुत ज्यादा जमीन आसमान का आपको फर्क दिखेगा। मेरी स्किन के ऊपर भी बहुत ज्यादा टैनिंग होती थी, कालापन आता था, क्योंकि बच्चों को लाने ले जाने का सारा बर्डन मेरे ऊपर ही था, स्कूल हो ट्यूशन हो, तो कालापन झाइयां मेरी स्किन के ऊपर भी बहुत ज्यादा उन दिनों में दिखी थी और जिसकी वजह से मेरी स्किन की तो बैंड बज गई थी। मेरी स्किन आज आपके सामने जो दिख रही है ये मेरे सिर्फ डीआईवाईज का कमाल है, जो कि कोरोना के टाइम पे मैंने शुरू किया था। मैंने मेरे डीआईवाईज को बना बना के चैनल पे डालना शुरू किया और चैनल पे मैं डाल रही थी, लेकिन इसका मतलब है मैं उसको अपनी स्किन के ऊपर भी कर रही थी, जिसका रिजल्ट आज मुझे दिखता है। बहुत लोग बोलते हैं दी हमारी स्किन के ऊपर तो कोई रिजल्ट नहीं आया, तो भैया प्लीज थोड़ा सा टाइम अपने डीआईवाईज को दीजिए, आपकी स्किन के ऊपर इसका रिजल्ट डेफिनेटली मिलेगा। आज जो रेमेडी मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, इसके लिए बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि दी स्किन के ऊपर सैगिंग बहुत ज्यादा हो रही है, स्किन ढीली हो रही है, चाहे आप 40 के हैं, 50 के हैं, 60 के हैं, आप 30 भी क्रॉस कर गए ना, तो आपको अपनी स्किन के लिए कोई ना कोई ऐसा स्किन केयर फॉलो जरूर करना है जो आपकी स्किन को लूज होने से बचाए। देखिए 30 के बाद में हमारी स्किन जो होती है ना, वो अपनी इलास्टिसिटी खोने लगती है। उसके लिए हमें कुछ ना कुछ सप्लीमेंट अपनी स्किन को देना होता है। और हमारी स्किन के लूज होने के पीछे और भी रीजंस होते हैं, जैसे अच्छा खान पान ना होना, और पूरी स्लीप आप नींद ना पूरा लेना, या मेडिसिन आपकी बहुत ज्यादा चल रही है, या कोई ना कोई मेंटल स्ट्रेस अगर आपके साथ चल रहा है तो आपकी स्किन के ऊपर इसका रिजल्ट दिखाई देता है। और नहीं तो सबसे बड़ी बात जो होती है वो होती है हमारे स्टमक का क्लियर ना होना, बहुत बड़ा रीजन होता है। अगर आपकी बॉडी के अंदर टॉक्सिन्स इकट्ठे हो रहे हैं और वो फ्लश आउट नहीं हो रहे हैं, वो आपकी स्किन के ऊपर बॉयल्स बन के निकलेंगे, आपकी स्किन के ऊपर झाइयां, आपकी स्किन के ऊपर रिंकल्स, आपकी स्किन के ऊपर कालापन, ये सब रीजन से भी आता है। तो बस यही बोलूंगी, डीआईवाईज करते रहिए, आपकी स्किन के ऊपर आपको रिजल्ट आज नहीं 2 महीने बाद, 3 महीने बाद, 4 महीने बाद डेफिनेटली दिखेगा। जहां तक रिंकल्स की और fine lines की बात है, आपको अपनी स्किन के ऊपर कोई ना कोई ऐसा डीआईवाई जरूर अप्लाई करना चाहिए जो आपके रिंकल और fine lines के ऊपर काम करके आपकी स्किन को टाइट करे, आपकी स्किन में इलास्टिसिटी दे, आपकी स्किन को हाइड्रेशन प्रोवाइड करे। तो ये जो क्रीम मैं अब आपके साथ बना के लाई हूँ, ये एक ऐसी जेली क्रीम है जो आपकी स्किन के एजिंग के ऊपर काम करेगी। anti aging से भरपूर प्रॉपर्टीज इस क्रीम में है।
सेम क्रीम अगर आप इसी मेथड की आप खरीदने जाएंगे मार्केट में तो आपको बहुत ज्यादा महंगी मिलेगी, लेकिन यही चीजें जब हम घर पर बना लेते हैं तो उसका रिजल्ट हमें और ज्यादा मिलता है, क्योंकि हमने इसमें प्योर चीजें डाली हैं, हमने इसमें कोई केमिकल नहीं डाला है जो हमारी स्किन को हार्म पहुंचाएगा थोड़े टाइम के बाद में। तो क्या करना है, जैसे मैं बता रही हूँ उसी तरीके से आपको इसको बनाना है और लगाना है। लगाने का प्रोसेस क्योंकि एजिंग का है तो इसमें आपको अपने स्टेप्स जो है उसको अच्छे से फॉलो करना होगा। जो मैं मसाजिंग के स्टेप आपको दिखा रही हूँ इसमें वो आपको पूरी तरीके से करना होगा और इसको आप दो से तीन बार अपने पूरे दिन में लगा सकते हैं बहुत इजीली, बिल्कुल भी हार्म नहीं पहुंचाएगा। इनफैक्ट इसको आप लगा के बाहर भी जा सकते हैं, इसके ऊपर आप अपना मेकअप भी कर सकते हैं। लेकिन लास्ट में मैं यही कहूंगी कि रात को सोने से पहले तो डेफिनेटली आपको इसको करना ही करना है, क्योंकि रात को हमारी स्किन जो हमारे डैमेज टिश्यूज होते हैं उसको रिपेयर करती है। चलिए स्टार्ट करते हैं। हेलो दोस्तों, मैं हूं रेखा सिंह। इंट्रोडक्शन मैंने शायद आपको शुरू में दे दिया होगा। चैनल पर अगर पहली बार आए हैं इस वीडियो के थ्रू तो प्लीज उस रेड वाले बटन को दबा दीजिएगा, हमारी फैमिली का हिस्सा आप हो जाएंगे। फ्यूचर वीडियोस देखने के लिए सिर्फ टिन टिन को दबाना है, वो जो बेल आइकॉन होता है टिन टिन वाला उसको दबाइएगा, घंटी बजेगी, नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगी। एक लाइक they दीजिएगा अगर वीडियो में आपको कुछ भी पसंद आता है तो। ठीक है जी, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक चीज मैं और दिखाऊंगी। ये क्रीम मैंने आप लोग के साथ शेयर किया है परसों, I think दो तीन दिन पहले मैंने इस क्रीम को आपके साथ शेयर किया है। जो लोग इस वीडियो के थ्रू पहली बार आ रहे हैं उनको मैं रिमाइंड करा दूं कि ये नाइट क्रीम है जो कि आपकी आंखों की पफीनेस के ऊपर काम करेगी, डार्क सर्कल के ऊपर काम करेगी। तो इस क्रीम का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देती हूँ, ऊपर यहाँ पे आई बटन पर भी रहेगा और इसकी पिक्चर भी मैं आपको यहाँ पे दिखा रही हूँ। इस वीडियो के ऊपर आपको जाके इस क्रीम को बनाना है, क्योंकि आपको रात को सोने से पहले आपको इसको करना है। ये आंखों के डार्क सर्कल के ऊपर काम करेगी, रिंकल्स के ऊपर काम करेगी, तो इस क्रीम को भी आपने जरूर देखना है। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज की रेमेडी।
सबसे पहले हमें लेना है फ्लेक्सीड। बहुत आसानी से आपको किसी भी राशन की दुकान पे ये आसानी से मिल जाएंगी। जितना ये खाने में हेल्दी हैं आपकी बॉडी के लिए, उतना ही आपकी स्किन के ऊपर लगाने में भी बहुत हेल्दी हैं। इसमें पाए जाते हैं ऐसे एंटीऑक्सीडेंट जो कि हाई कॉन्सेंट्रेशन होता है ओमेगा थ्री फैटी एसिड का। ये आपकी स्किन के स्कार्स को लाइटन करता है और आपकी स्किन को बनाता है ज़्यादा स्मूथ और रेडिएंट। आज की रेमेडी के लिए मैं ले रही हूँ दो चम्मच फ्लेक्सीड। तो सबसे पहले एक हवे हैवी तल्ले वाला आपको बर्तन लेना है, उसमें मैं दो चम्मच के आसपास ही डाल रही हूँ क्योंकि मैं मेरे फेस और बालों दोनों के लिए बना रही हूँ। इसमें पानी मैं पहले कम डाल रही हूँ, ठीक है, मतलब करीब मैंने एक गिलास के आसपास इसमें पानी डाला है। और इसको अब हमें बहुत ही स्लो आंच के ऊपर दो से तीन मिनट के लिए सिर्फ पकाना है। अब यहाँ पर पूछेंगे कि भाई कितनी देर तक पकाना है, तो भाई जैसे ही इसमें बॉयल आए, जैसे कि अभी आपको दिखेगा इसमें बॉयल आ रहा है, तो मैंने इसकी आंच जो थी वो एकदम से मैंने बंद कर दी, क्योंकि हमें इसको गाढ़ा नहीं करना है, क्योंकि गाढ़ा होने के बाद में फिर आप इसको छान नहीं पाएंगे, ये इतना ज़्यादा थिक हो जाता है। तो ये देखिए दो से तीन मिनट में ही इतना बढ़िया वाला इसमें बॉयल आ गया। बस हमें तुरंत बंद करके तुरंत इसको छान लेना है। अगर आपने इसको ठंडा कर दिया फिर तो आप इसको बहुत ही मुश्किल से छान पाएंगे, क्योंकि ये एकदम थिक हो जाता है और बहुत मुश्किल से इसका जो जेली है वो निकलता है। तो देखिए गरम गरम में जैसे कि मैं इसको कर रही हूँ, बस ऐसे ही आपको इसको गरम गरम में ही छान लेना है, ठीक है जी। यहाँ पे लोग पूछेंगे क्या हम इसको डेली लगा सकते हैं, तो देखिए इसमें जो लिगानेंस पाए जाते हैं, एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं ना, वो आपकी स्किन के को प्रिवेंट करते हैं, बचाते हैं fine lines से और रिंकल से। तो इसको आप रेगुलर भी लगा सकते हैं। इसमें फैटी एसिड पाया जाता है जो कि आपकी स्किन को ना सिर्फ मॉइस्चराइज रखता है, आपकी स्किन को स्मूथ बनाता है, आपकी स्किन के ऊपर जो एक हमें हाइड्रेशन चाहिए वो हमें इस एक जेली में मिल जाता है। ये आपकी स्किन की सैगिंगनेस से भी आपको बचाता है आपकी स्किन को, ठीक है जी। तो ये हमने ले लिया, इसको ठंडा करने के लिए भी रखना है। उसके बाद में हमें इसकी क्रीम बनानी है। तो ये ज़्यादा है, हमें इतना नहीं चाहिए, बाकी तो मैंने अपने बालों के लिए रख लिया है। मैं उतना लूंगी जितने में मैं अपनी दस दिन की क्रीम बना रही हूँ। तो उसके लिए मैं तीन से चार चम्मच इस जेली को लूंगी। जेली के साथ में ही अगर आप इसके थोड़े से बीज भी लेना चाहते हैं तो भी ले सकते हैं, बिल्कुल हार्म नहीं पहुंचाएंगे, अच्छा रहेगा आपकी स्किन के लिए, ठीक है। तो आप अपने फेस के हिसाब से लीजिए आपको कितने दिन का इसको बना के रखना है, ठीक है। वैसे तो इसके तरीके बहुत सारे हैं, आप बहुत तरीकों से इसको लगा सकते हैं, लेकिन जो तरीका मैं अपनी स्किन के ऊपर लगाती हूँ और जिसका रिजल्ट मुझे अच्छा मिलता है वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो अब आपको क्या करना है, कांच की एक बॉटल में ही डायरेक्टली इसको बनाना है। देखिए सर्दियां शुरू हो रही हैं तो जिनकी स्किन ड्राई है उनको इसमें ये ग्लिसरीन जरूर डालना है। देखिए मैं इसलिए डालती हूँ ताकि लोगों को एक आइडिया हो जाए कि बनाने के बाद में क्रीम कैसी लगेगी। तो मैं मेरी स्किन के हिसाब से ग्लिसरीन ले रही हूँ। मैंने सिर्फ तीन से चार बूंदे इसमें ग्लिसरीन की ली हैं। अगर आपकी स्किन एक्स्ट्रा ड्राई है तो आप इसमें ग्लिसरीन थोड़ा ज़्यादा डाल सकते हैं। अगर आपकी स्किन ज़्यादा ऑयली है तो आप इसमें ग्लिसरीन को स्किप भी कर सकते हैं, ठीक है जी। ये ऑप्शन मैंने आपको दे दिया, समझ में आ रहा है आपको? नहीं समझ में आया कोई चीज़ तो प्लीज़ आप पूछ लेना। दूसरा, अब हम इसमें डालने वाले हैं विटामिन ई का कैप्सूल। विटामिन ई का कैप्सूल आपकी स्किन को सॉफ्ट बनाता है, प्रोटेक्ट करता है आपकी स्किन के सेल्स को डैमेज होने से। ये अगर आपकी स्किन के ऊपर मॉइस्चर लूज हो जाता है तो उसके लिए विटामिन ई का कैप्सूल बहुत यूजफुल है अगर आप इसको अपनी स्किन के ऊपर लगाते हैं तो। साथ में आपकी जो हमारी स्किन का जो कालापन पड़ जाता है, हमारी स्किन के अंदर एक जो लेयर होती है जो डार्क पड़ जाती है तो हमारा कलर कॉम्प्लेक्शन जो है डार्क लगने लगता है, तो उसमें भी विटामिन ई हमारी स्किन को प्रोटेक्ट करने में बहुत हेल्प करता है। तो इसको जरा अच्छे से हम मिक्स करते हैं अभी। देखिए मैं चम्मच से मिक्स कर रही हूँ, ये होने वाला है नहीं, पर तो भी मैं ट्राई कर रही हूँ। लेकिन क्योंकि अभी इसमें लास्ट चीज डलेगी उसके बाद मैं इसके ऊपर थोड़ा ज्यादा काम करूंगी। तो अब हम डालेंगे इसमें क्या, अब हम डालेंगे इसमें एक चम्मच एलोवेरा ऑयल, ओ एलोवेरा जेल सॉरी। <laughs> और ये जो जेल है ये मार्केट वाला ही लेना है आपको, यहाँ पर आपको फ्रेश वाला जेल नहीं डालना है। देखिए अगर आप अभी बना के अभी लगाना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप फ्रेश वाला ही डालिए, मैं तो यही बोलूंगी। लेकिन अगर आप इस क्रीम को बना के रखना चाहते हैं दस से पंद्रह दिन के लिए तो प्लीज आप मार्केट वाला एलोवेरा जेल इसमें यूज करिए। देखिए मैं चम्मच के साथ इसको कर रही हूँ, बट ये होने वाला नहीं है। या तो आप इसको ब्रश के साथ में कीजिए, क्योंकि इस वक्त मेरे पास ब्रश था नहीं तो इसलिए मैं ट्राई कर रही हूँ चम्मच के साथ ही करने का, बट नहीं हुआ तो मैंने बैक साइड में जो इसका फोक वाला एरिया है उस तरफ से किया ताकि ये क्रीम की फॉर्म में हमें बन के मिल जाए, सारी चीजें अच्छे से मिक्स हो जाए। ठीक है जी, तो आपको इसको अच्छे से मिक्स करना है। एलोवेरा ऑयल की प्रॉपर्टीज भी आपके रिंकल और fine lines को दूर करने की होती हैं, आपकी स्किन को ब्राइटन अप करने की होती है। आपकी स्किन के ऊपर कालापन अगर बहुत ज्यादा आ जाता है तो आपको एलोवेरा का जो क्रीम्स है जरूर लगानी चाहिए। मैंने आपके साथ में जो क्रीम शेयर की है शुरू में, नाइट क्रीम, उसको आप प्लीज बना के रखिएगा। वो आपके स्किन की सैगिंगनेस से तो दूर करेगी ही, आपकी आपकी आंखों के नीचे जो पफीनेस आ जाती है ना उसके ऊपर भी बहुत अच्छा काम करेगी और साथ में आपकी आंखों के जो आसपास डार्क सर्कल हो जाएंगे उसके ऊपर वो क्रीम बहुत अच्छा काम करेगी। तो शुरू में मैंने जो आपको क्रीम बताई है ना एक अलग से पिंक वाले बाउल में, वो आपको बना लेनी है। वो कल की मेरी रेमेडी है। आज इस चैनल पे अगर आप आ रहे हैं पहली बार इस वीडियो के थ्रू तो प्लीज आपको चेकआउट जरूर करना चाहिए एक बार जाके। हो सकता है आपकी बहुत सारी प्रॉब्लम्स के सोल्यूशन पीछे ऑलरेडी मेरी रेमेडीज में मिल जाए। वीडियो अभी तक अगर पसंद आ रहा हो, यूजफुल लग रहा हो तो प्लीज एक लाइक they दीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक बहुत ज्यादा बूस्टअप करता है हमें अच्छे अच्छे वीडियोस बना के लाने के लिए। ठीक है, तो अब हमें थोड़ी सी मेहनत करके इसको अच्छे से क्रीम फॉर्म में बना लेना है। अब यहाँ पर मैं एक चीज और कंफर्म कर, क्लियर कर दूं, बहुत लोग बोलते हैं दी हमारे पास ना कांच की बॉटल नहीं है। देखिए कांच की कटोरियां हर घर में होती हैं, तो आप उस कटोरी में भी इसको बना के फ्रिज में रखना है, आपको इसको बाहर नहीं रखना है। ठीक है जी, लगाने का आप तरीका मैं आपको बता देती हूँ कैसे। बहुत लोग नहीं जानते हैं फेशियल के स्टेप्स क्या होते हैं, जो एजिंग वाले स्टेप्स होते हैं उसको आपको जरूर फॉलो करना चाहिए। तो हमें क्या करना है, मैं ये क्रीम जो है अपने हाथों से लगा रही हूँ। अगर आप कंफर्टेबल है हाथ से लगाइए, नहीं तो आप ब्रश के साथ में भी अच्छे से इसको पहले अपने फेस के ऊपर आपको अप्लाई करना है, या आप अपनी गर्दन के ऊपर भी जरूर लगाइए। मैं तो इतना बोलूंगी क्योंकि मैं यहाँ पर कैमरा पे हूँ तो मैंने गर्दन पे नहीं लगाया। दूसरी एक इंपॉर्टेंट चीज और मैं आपको बता दूं कि किसी भी रेमेडी को लगाने से पहले आपको अपने फेस को क्लीन करना होता है। तो मैंने अपने फेस को अभी क्लीन इसलिए नहीं किया क्योंकि मैं जस्ट अपने फेस को वॉश करके ही बैठी हूँ। मेरे फेस के ऊपर सिर्फ और सिर्फ लिपस्टिक है, काजल है और कुछ नहीं है। और क्लीन करना इसलिए भी ज़रूरी होता है ताकि जो भी रेमेडी हम इतनी मेहनत से बनाए हैं, इतना मेहनत किए हैं उसको बनाने में, उसका पूरा रिजल्ट हमें मिले। ठीक है जी, आपको समझ में आ रहा है? तो आपको क्या करना है, अपने फेस को पहले आपको क्लीन अप कर लेना है। क्लीन अप करने के लिए आप सिंपल पानी के साथ भी, भी अपने फेस को पोंछ सकते हैं, नहीं तो कच्चे दूध के साथ कर लीजिए। कच्चे दूध से करने से ये फायदा होगा कि आप कच्चे दूध में पाया जाता है लैक्टिक एसिड, जो आपके कलर टोन को इनहेंस करता है, ब्राइटन अप करने में बहुत हेल्प करता है। और ना सिर्फ रेमेडी लगाते वक्त कच्चा दूध यूज करना है, आप ऐसे भी दिन में अगर एक दो बार कच्चा दूध अपनी स्किन के ऊपर लगा के तीन चार मिनट की मसाज कर लेते हैं ना, तो आपको अपने कलर में बहुत हद तक, फेस के कलर में बहुत हद तक डिफरेंस समझ में आएगा। अब ये जो स्टेप्स मैं आपके साथ में दिखा रही हूँ करके, ये एजिंग के स्टेप्स हैं जिनको कि आपको अच्छे से करना है। मैं थोड़ा सा नहीं कर पा रही हूँ क्योंकि मैंने नोज पिन डाला है नया, और ये मुझे थोड़ा सा पेन कर रहा था तो मैं अच्छे से मसाज नहीं कर पाई, लेकिन प्लीज आप इन स्टेप्स को प्रॉपर करिएगा। 10 मिनट की मसाज कम से कम कीजिए और रात को सोने से पहले तो आपको डेफिनेटली इस मसाज को जरूर करना है। देखिए लगाने के बाद में पूरा का पूरा मेरी स्किन ने इसको खा लिया है, लिया है, तो कितने बढ़िया से ऑब्जर्व हो गई। सोचिए कितना हाइड्रेशन मिला मुझे।
तो कैसी लगी आज की रेमेडी? बहुत सिंपल है, मैंने बताया था कि बहुत इजी है, बहुत सिंपली तरीके से मैं चीजें बताती हूँ और इतना सिंपल तरीके से बताती हूँ, अपने ऊपर लगा के दिखाती हूँ आपको। मेरी स्किन के ऊपर, मेरा जो स्किन है वो आपको दिखती होगी, मैं रेगुलर अपनी स्किन के ऊपर लगाती हूँ, जिसका कि मुझे रिजल्ट भी भर भर के मिल रहा है। मैं आपको मेरी स्किन दिखाना चाहती हूँ, मैं थोड़ा सा इसको जूम करती हूँ मेरी स्किन के ऊपर। हाँ, इतना ही आ रहा है, इससे ज्यादा नहीं आ रहा। आप मेरी नोज के ऊपर देख सकते हैं, बिल्कुल इतना ज्यादा शाइन है। व्हाइट एंड ब्लैक हेड खत्म हो गया है, एक पिंपल आया हुआ ये रहा, बहुत लाइट हो गया अभी तो। देखिए पिंपल वगैरह भी आते रहते हैं जब हम कुछ खाना पीना गलत खा लेते हैं। आपने मेरे व्लॉग के ऊपर जाके देखा होगा, व्लॉग चैनल अगर पसंद करते हैं वहां जाके आप देख सकते हैं, मैंने बाहर का खा लिया था और उसकी वजह से ये जो पिंपल आया है। कई बार हम गलत खा लेते हैं, उसकी वजह से भी हमारी स्किन के ऊपर कुछ ना कुछ बॉयल आ जाता है। ठीक है जी, तो आपको क्या करना है, अगर व्लॉगिंग पसंद करते हैं, व्लॉगिंग अगर पसंद करते हैं तो मेरा व्लॉग चैनल है जो कि अभी जस्ट अभी पार्टनर प्रोग्राम के लिए भी सिलेक्ट हो गया है, तो आपका प्यार मैं वहां पर भी चाहूंगी। अगर व्लॉग पसंद करते हैं तो प्लीज जाइएगा, देखिएगा, अगर अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक they दीजिएगा, कमेंट दे दीजिएगा। इसी तरह के और वीडियोस और व्लॉग्स मैं लेती आऊंगी आपके लिए। बस इतना ही चाहूंगी कि आपका प्यार मुझे उस चैनल के ऊपर भी उतना ही मिले जितना आपने इस चैनल के ऊपर मुझे दिया है। तो अपना ख्याल रखिए, इसी तरह से अपने डीआईवाईज को रेगुलर करिए, आपको इनका रिजल्ट डेफिनेटली मिलेगा। Bye bye, take care, see you.